प्रहाटेंग्स की न्यूज देखने के लिए फेस्बुक पर लाइक करें, यूटूब पर सब्सक्राइब करें और बोल आइकोन दबाना ना बोलें महें स्रामुदिन खान और आप देख रहे हैं प्रहाटेंग्स मुम्रा शहर से अज्जानी मानी हस्ती मौलाना अश्फाक सहब का इंतिकाल आज यानी सोमवार की सुभा आठ बजे हुई है मौलाना अश्फाक सहब मुम्रा के चर्मी पाड़ा के मस्डिदे बैतुल अतिक के इमाम थे इसके लामा मौलाना अश्फाक सहब एड़ोकेट भी थे मौलाना अश्फाक सहब को उनके बहतर कामों के लिए जाना जाता था और आगे भी जाना जाएगा मौलाना अश्फाक सहब भले ही मुम्रा के रशीत कंपॉर्ण में रहा करते थे मगार इनका पूरो परिवार मुंबई के भाई खला इलाके के साकली स्ट्रीट में रहते है मौलाना अश्फाक सहाब मुंबई शहर के लोगों के लिए एक बेहतर आइडियल थी उन्होंने बच्चों के तालीम और तर्बियत में बढ़चाण कर हिस्सा लिया नौजवान बच्चों को नशे से दूर कर दीन की तरफ मोडा यहां तक कि उन्हें जमात में भी भीजने का काम किया जिससे ये बच्चे सही राह पर चल सके इसके लावा मौलाना अश्फाक सहब ने CAA NRC के वक्त जो प्रोटेस्ट हो रहा था उस प्रोटेस्ट में भी शाहिन बाग के प्रोटेस्ट में ये काफी एक्टिव थे मौलाना अश्फाक सहब दीनी कामों से लेकर सामाजिक कामों में जो योगदान दिया है ये कभी भूला नहीं जा सकता बताय जा रहा है कि मौलाना अश्फाक साहब का एक हकते से ही इनका तभीयत जो है वो ठीक नहीं था और 6 नमबर सनिवार की सुबा 8 बजे मुंबई के नायर अस्पताल में मौलाना अश्फाक साहब का इंतिकाल हो गया मौलाना अश्फाक साहब सीनियर सिटीजन थे और उनकी तजफीन मुंबई के नाडियल वाली के ब्रस्तान में एशाय के नमास के बाद की गई मौलाना अश्फाक साहब भले ही हमारे बीच में नहीं है मगर उनके द्वारा जो काम किये गए हैं उनकामों की वज़े से वो हमेशा हमारे और आपके साथ रहेंगे तमाम खबरों को जानने के लिए देखते रहे हैं